आज हम बनाने जा रहे हैं सूपर टेस्टी बहुत ही डिलेशियस क्रिस्पी बनकर त्यार होने वाले रमदान स्पेशल कैबेज वड़ा की रसेपी को जिसे बनाना बहुत ही आसान है और बहुत ही मसेदासी रसेपी बनकर त्यार हो जाती है अगर रसेपी पसना आए तो रसे 3-4 गंटे पहले भीको कर रखा था सबसे पहले हम चना दाल को पानी से छान लेते हैं सबसे पहले चना दाल को पीसने के लिए यहाँ पर हमने mixer grinder का सबसे बड़ा वाला जार ले लिया है सारी भीगे वी दाल को जो हम इस जार में ट्रांसफर कर लेते हैं और साथी में वड़े को और टेस्टी और चटपटा बनाने के लिए यहाँ पर जो हमने 3-4 हरी मिश ले लिए हैं यह हम इसमें आट कर लेंगे और उसी के साथ में 1 इंच अद्रक का तुकडा लिया है यह भी आट कर लेंगे 4-5 लेस्टंगी कलिया आट कर लेते हैं ढ़सिमें 1 टेबल स्पून साबू धन्या早ट करेंगे 1 टेबल स्पून जीरा आट कर लेते है और थोड़ा सा पानी आट कर इसे हलका सार हमें धरदरा सा पीस लेना है यहाँ पर हमने दाल को पीस लिया है आप जो है इसका texture और consistency देख सकते हैं मिक्षर हमारा बिल्कुल इसी तरह से होना चाहिए हमें इसमें पीस्टे समय जादा पानी आड़ नहीं करना है जिससे कि हमें बड़े बनाने में काफी असानी हो जाती है अब यह सारा मिक्षर जो है हम mixing bowl में transfer कर लेते हैं अब इसमें बच्ची हुई चीजों को हम आड़ करेंगे यहाँ पर half teaspoon हम इसमें healthy powder आड़ कर लेते हैं साथी में one teaspoon red cherry powder आड़ करेंगे आप तीखा अपने इसाफ से कमसारा कर सकते हैं उसे के साथ में यहाँ पर 100 gram हमने इस तरह से बारी कटी हुई cabbage ले लिए है यह सारी cabbage जो है हम इस दाल की mixture में add कर लेंगे उसी के साथ में यहाँ पर जो है हमने एक बड़ी साइस की प्यास ली है slice में कटी हुई यह भी हम इसमें add कर लेते हैं और यहाँ पर बारी कटा हुआ हमने थोड़ा सा हरा धनिया ले लिया है यह भी हम इसमें डालेंगे और साथ ही में जो है इसके टेस्ट के हिसाब से हम इसमें नमक add कर लेते हैं तमाम चीज़ों को कफी अची तरह से mix कर हम वड़ों का mixture त्यार कर लेंगे आप चाहो हो तो cabbage वड़ा की preparation सुभा में ही कर सकते हैं अगर mixture को mix करकर जो है इसमें नमक ना add करें जब आप वड़े तलने के लिए जाएं तब ही जो है इसमें नमक add करें वनना जो है नमक add करने से mixture में पानी release होना start हो जाएगा यहाँ पर cabbage वड़े का mixture बनकर हमारा बिल्कुल त्यार हो चुका है वड़े को fry करने के लिए यहाँ पर हमने पहले से ही तेल करम होने के लिए रखा था आप देख सकते हैं काफी अची तरह से तेल यहाँ पर गर्म हो चुका है वड़े बनाने के लिए यहाँ पर हमने हाथों को हलका सा पानी से गीला कर लिया है अब mixture का जो है थोड़ा सा potion लेकर इस तरह से वड़ों का shape देते हुए हम वड़ों को त्यार कर लेंगे अब जो है वड़ों का size अपने इसाफ से छोटा बढ़ा रख सकते हैं अब एक-एक कर जो है वड़े त्यार कर हम गरम तेल में इस तरह से place कर लेंगे यहाँ पर हमने दाल को पीसे समय जगा पानी आड यायज नहीं किया था बिलकुल पल्फेक कंसिस्टन्सी में हमने दाल को पीसा था आप देख सकते हैं कितने असानी से वड़े हमारे बनकर बिलकुल तियार हो जा रहे हैं पिना किसी भी प्रॉब्लम के अब इसी तरह से जो है चाचार पांच पांच की बैचेस में जो है हम वडों को अच्छी तरह से जो है फ्राइ कर लेंगे यहाँ पर हमने वडों को ग्रम तेल में जो है ट्रांसफर कर लिया है अब इस तरह से जो है हम वड़ों उपर हलका हलका सा तेल डालेंगे जिससे जो है उपर से भी वड़े हमारे कफी अच्छी तरह से फ्राय हो जाए हमें इसे तीन से चार मिनट के लिए एक साइट से मीडियम टू लो फ्लेम पर फ्राय कर लेना है उसके बाद जो है हमें इसकी साइट को जो है इस तरह से टन कर लेना है हमें जो है इसे बहुत ही आराम आराम से फ्राय करना है जिससे अंदर तक की वड़े हमारे अच्छी तरह से फ्राय हो जाए वड़ों को हमें बढ़ियां सा, गोल्डन ब्राउन और क्रिर्ऍपी होने तक अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है यहाँ पर हमारे पान से छे मिनेट हो चुके हैं, आप देक सकते हैं कितना बहतरिन सा ज़ो है वड़ों में golden brown color आ चुका है कितने बहतरिन हमारे यहाँ पर वड़े fry होकर बिल्कुल तयार हो चुके हैं बहुत क्रिस्पी वड़े fry हुए है अब एक एकर जो हैं हम इसे तेल से बाहर निकाल लेते हैं अब इसी तरह से जो है बाकी बचे वड़ों को भी जो है हम अच्छी तरह से fry कर लेंगे यहाँ पर क्रिस्पी चटपटे मज़ेदा से हमारे cabbage वड़ा बनकर बिल्कुल गर्मा गरम तयार हो चुके हैं सर्फ करने के लिए जिसे हमने गर्मा गरम सर्फ किया है टोमाटो सॉस के साथ आप जो चाहो तो इसे धनिया पुटीने की चटनी के साथ भी सर्फ कर सकते हैं जितनी यह रेसेपी बनाने में आसान है खाने में उतनी ही मज़ेदार और टेस्टी है उमीद है आपको ये मेरी रेसेपी ज़रूर पसंद आई होगी और इस रमजान आप मेरी रेसेपी को ज़रूर ट्राय करें उमीद है आपको जरूर पसंद आएगी, रमजान के लावा आप जो है इसे breakfast में एविनिंग स्राइस के तोर पर भी जो है बना कर सर्फ कर सकते हैं, उमीद है आपको ये मेरी recipe जरूर पसंद आई होगी, अगर recipe पसंद आई हो तो recipe को like करें, share करें, comments करें, मिलते हैं अपनी ए झाल झाल